पहले आदमी और औरत, आदम और हव्वा एक सुन्दर बाग में रहते थे, जो परमेश्वर ने उनके लिए बनाया था, पर शैतान एक धूर्त सांप की तरह आया, और आदम और हव्वा की परिख्शाली तुमको सही में कहा, इन पेडों के फलों को मत खाओ, सांप ने केवल बीच वाले पेड़ से, हव्वा ने जवाब दिया, अगर हम इससे फल खाएं, तो हम मर जाएं, तुम नहीं मरोगे, सांप ने कहा, यहां पर एक कारण है, कि क्यों परमेश्वर नहीं चाहते, कि तुम इस पेड़ से खाओ, अगर तुम खाओगे, तो तुम उसके ज भी दिया, जो उसके साथ था, उसने भी इसे खाया, और एकदम से उन्होंने वो जाना, जो उन्होंने पहले कभी नहीं जाना था, एक बात जो वो जानते थे, वो ये कि वो नंगे थे, उन्होंने अपने आपको ढखने के लिए पत्तों को जोड़ जोड़ कर सिल लिया, उ आदम, हववा, परमेश्वर ने आवाज दे, हम छिप रहे हैं, आदम ने कहा, हम नंगे हैं, तुम इसलिए ये जानते हो, क्योंकि तुम ने उस पेड से खा लिया है, परमेश्वर ने गहरी सांस ली, तब आदम ने हववा को दोश दिया, और हववा ने सांप को दोश दिय परमेश्वर ने कहा, सांप तु पेट के बल चलेगा, एक स्त्री का पुत्र तुझे हराएगा, हववा संतान पैदा करना कठिन होगा, आदम अन उगाना मुश्किल होगा, तब परमेश्वर ने आदम और हववा के लिए कपड़े बनाएं, और उन्हें बाग से बाहर भे के,